नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जिसके अंदर हम आपको बताएँगे कि किस तरह से आपके अकाउंट से अब चोरी हो जाती है और आपको पता भी नहीं चलता। दोस्तों, आपने सुना ही होगा और देखा भी होगा कि अब बहुत से ऐसे fraud हो रहे हैं, online fraud हो रहे हैं, ठगी हो रही है, जिसमें आपके अकाउंट से पैसा निकल जाता है और आपको मालूम भी नहीं पड़ता और जब आप बैंक के पास जाते हैं तो वहाँ भी आपकी कोई सुनवाई नहीं होती। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक को कवर करने वाले हैं और आपको बताएँगे कि किस तरह आपके अकाउंट से छोटी छोटी गलतियों से पैसे चोरी हो जाते हैं और आपको मालूम भी नहीं पड़ता। दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इसे ठीक से समझ सकें। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। दोस्तों, सबसे पहला जो कारण होता है जो ऑनलाइन ठगी का, वो ये होता है कॉलिंग। कॉलिंग यानी कि जब हम आपस में बातचीत करते हैं, चाहे वो किसी स्ट्रेंजर से करते हो, अनजान व्यक्ति से करते हो, चाहे अपने परिवार वालों से ही क्यों ना करते हो। तो दोस्तों, हम कॉलिंग जब करते हैं तो हम जाने अनजाने अपनी पर्सनल डिटेल्स, जैसे कि आधार नंबर है, अपना आपको बैंक अकाउंट है या कोई सी ऐसी डिटेल्स, आपकी पर्सनल डिटेल्स हम शेयर कर देते हैं, चाहे हम अपने परिचित लोगों से ही क्यों ना कर रहे हो। लेकिन क्या आपने नोटिस किया है कि कई बार हमारे फ़ोन में ऐसी एप्लीकेशन भी मौजूद है, हम प्ले स्टोर से ऐसी, ऐसी एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखते हैं जो हमारे फ़ोन के माइक की परमिशन भी लेकर रखती है, यानी कि जो भी हम बोलते हैं वो उनको सुनती है। तो दोस्तों, हमें ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। हम फ़ोन पे या किस तरह की बातों पे कभी भी अपनी पर्सनल डिटेल शो ना करें। अगर कर भी रहे हैं तो पहले आप देख लें कि आपने किसी फ़ोन में कोई नई सी एप्लीकेशन, अजीब सी एप्लीकेशन कोई इंस्टॉल ना कर रखी हो जिसको कॉलिंग की परमिशन भी, माइक्रोफोन की परमिशन जिसमें दे रखी हो। दोस्तों, दूसरा जो मेजर कारण होता है वो होता है लालच। लालच यानी कि सोशल मीडिया या सोशल प्लेटफॉर्म पे बहुत सारी ऐसी लालच भरी जो आपको लोन का या इस तरह का ऑफर दिया जाता है, यानी कि 10 लाख लोन, 5 लाख लोन, बिना गारंटी लोन, इस तरह के जो ऑफर आपको मिलते हैं, आप उस लालच में फंस जाते हैं। आप इस तरह की एप्लीकेशन भी देखते होंगे प्ले स्टोर पे और Facebook वगैरह पे भी इस तरह की पोस्ट देखते होंगे। तो वहाँ पर बहुत सारे लोग अपनी पर्सनल डिटेल भर देते हैं, जैसे कि आधार नंबर, पैन नंबर या अपना वोटर आईडी नंबर या कुछ भी डिटेल जो पर्सनल डिटेल होती है वह वहाँ पर भर देते हैं और यहीं पर आप लालच में फंस जाते हैं, क्योंकि अपनी पर्सनल डिटेल इस तरह के प्लेटफॉर्म पर शेयर करना बहुत ही रिस्की होता है। तीसरा जो मेजर कारण होता है वो होता है फेक ऑफर्स स्कीम्स के। स्कीम्स के फेक ऑफर्स कैसे होते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दूँ, यहाँ पर ऐसे ऑफर्स आपने देखे होंगे जिसके अंदर आपको बहुत ही मामूली सी रकम के अंदर बड़े-बड़े लाभ या स्कीम्स देने की बात होती है। छोटा सा इन्वेस्ट करके बड़े-बड़े आपको फ़ायदे पहुँचाने की बात की जाती है, या छोटे को कम रुपयों के अंदर बड़ी-बड़ी चीज़ें आपको ख़रीदने का ऑफर मिलता है। तो ये बहुत सी फेक ऑफर्स यहाँ पर आपने बहुत सारी साइट्स पर देखे होंगे और आप उसके अंदर फंस भी जाते हैं या बहुत से लोग फंस भी जाते हैं और वहाँ पर अपनी आप बैंक डिटेल या बहुत सारी डिटेल, क्योंकि आप ऑनलाइन जब ट्रांजैक्शन कर देते हैं किसी अनजान वेबसाइट पर, तो वहाँ पर भी आपकी जो बैंक डिटेल है वो शो हो जाती है, क्योंकि जो हैकर्स होते हैं वो इसी तरह के स्कैम्स का इंतज़ार करते हैं। तो दोस्तों, आपको इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों, एक जो मेजर कारण होता है वो है पेटीएम का लिंक होना। दोस्तों, पेटीएम आप जगह-जगह या नई-नई वेबसाइट पर भी लिंक कर देते हैं, क्योंकि हम ज़्यादातर पेमेंट अपने पेटीएम से करते हैं, तो हम पेटीएम बहुत सारी वेबसाइट या एप्लीकेशन के साथ लिंक करके रखते हैं और पेटीएम के अंदर हम अपने बैंक अकाउंट को भी लिंक करके रखते हैं। तो आपको ये भी अवॉइड करना चाहिए और पेटीएम को आप सोच समझ के इस्तेमाल कीजिए और ज़रूरत की जगहों पर ही आप अपने पेटीएम को लिंक कीजिए। अगर लिंक कर भी रखा है तो पेटीएम को आप बिल्कुल सिक्योर तरीके से आप इस्तेमाल कीजिए और लॉग आउट ज़रूर करके रखिए अपने पेटीएम को। दोस्तों, एक मेजर कारण होता है ऑनलाइन ठगी का, वो है WhatsApp. जी हाँ, WhatsApp जो कि सभी के फ़ोन फ़ोन के अंदर मौजूद रहता है और सभी लोग WhatsApp को यूज़ भी करते हैं। लेकिन आप जाने अनजाने में अपने WhatsApp पर किसी भी लोगों के साथ अपने पर्सनल डिटेल्स को शेयर कर देते हैं, जैसे कि अपने Aadhaar card, PAN card, mobile number तो आपका होता ही है, उसी के साथ बहुत सारी ऐसी पर्सनल डिटेल्स है जो आप अपनी WhatsApp पर शेयर करते हैं। WhatsApp जो कि Facebook के साथ लिंक भी होता है और बहुत सारे जो स्कैम या fraud जो होते हैं वो इन्हीं वजह से होते हैं, क्योंकि हम अपनी जो पर्सनल डिटेल्स है सोशल मीडिया पर हम शेयर करने लग जाते हैं। क्योंकि कभी हमसे कोई डॉक्यूमेंट मांगता है, चाहे हमारा कोई रिश्तेदार ही क्यों ना हो, हम उन्हें WhatsApp के थ्रू इधर से उधर भेज देते हैं। अपना आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, अपने बैंक डिटेल्स भी कई बार हम भेज देते हैं, क्रॉस चेक भी भेज देते हैं या या कैंसिल चेक भेज देते हैं। तो दोस्तों, आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए कि WhatsApp पर ही बहुत सारे जो स्कैमर्स होते हैं या हैकर्स जो होते हैं उनकी नज़र रहती है, क्योंकि WhatsApp पर ही ज़्यादातर लोग अपना डाटा इधर से उधर ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों, सबसे मेजर जो एक कारण है वो है आधार कार्ड को लिंक करना फेक साइट्स पर। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा और नोटिस भी किया होगा, बहुत से लोग क्या करते हैं, आधार कार्ड को या आधार नंबर को भी बहुत सारी फेक साइट्स के ऊपर लिंक कर देते हैं। जब उन्हें लुभावने ऑफर मिलते हैं नई नई वेबसाइट्स पर, जब आप वो गूगल चलाते हैं या कोई सी भी सोशल साइट चलाते हैं, तो वहाँ पर जब ऑफर मिलता है तो वहाँ पर वो क्लिक करते हैं और वो फेक वेबसाइट्स पर पहुँच जाते हैं और वहाँ पर लालच के चक्कर में अपने आधार लिंक को, सॉरी, अपने आधार नंबर को वहाँ पर लिंक कर देते हैं। और यही बहुत बड़ा मेजर एक कारण होता है, क्योंकि आधार नंबर के साथ आपके बैंक अकाउंट और आपकी बहुत सारी पर्सनल चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो आप दोस्तों इन चीज़ों को ना कीजिए जो भी मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। और आप भी online fraud जो आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है उससे आप बचिए, अपने आप को सतर्क रखिए, अपने दोस्तों परिवार को भी इसके बारे में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई अच्छी वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।